तो गाइस सेट ऑफ रेजिस्टेंस अगर आपको दे रखे हों और आपको मिनिमम रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करना है, एक ही तरीका है, आप उनको क्या करोगे, पैरेलल ऐड करोगे सारे रेजिस्टेंसेस को। इसका मतलब कि जो आर मिनिमम होता है वो पैरेलल कॉम्बिनेशन का जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आता है उसके इक्वल होता है। और दूसरा फैक्ट, अगर हमारे पास एन रजिस्टर्स हों और वो पैरेलल ऐड किए गए हैं तो उनका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आता है वो आर बाई एन होता है। यहाँ पे आपको जो R that means single resistor की जो वैल्यू दे रखी है वो वन बाई फाइव ओम है, जो नंबर दे रखा है उनका वो फाइव रजिस्टर्स है। इसका मतलब जो आपका इक्विवेलेंट या मिनिमम रेजिस्टेंस आ जाएगा वो कितना होगा, one by five over five, that comes out to be one by twenty five ohm. That means कौन सा ऑप्शन हम ऑप्ट करने वाले हैं, बी ऑप्शन ऑप्ट करने वाले। Thank you guys.